मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि कैसे आप TRAP होने से बच सकते हैं या फिर खुद को TRAP होने से बचा सकते हैं। अब TRAP से बचने का एक ही तरीका है कि आप उस पार्टिकुलर सिचुएशन को आइडेंटिफाई करो जहां पे TRAP से बचा जा सकता है। तो चलिए सबसे पहले हम उस सिचुएशन को आइडेंटिफाई करते हैं, उस जगह को आइडेंटिफाई करते हैं, उस ट्रेडिंग पोर्शन को आइडेंटिफाई करते हैं जहां पे हम TRAP हो सकते हैं या फिर TRAP होने के चांसेस हैं। तो चलिए यहाँ पे हम चार्ट पे आते हैं। अब यहाँ पे हमने किसका चार्ट ओपन किया, देख सकते हैं यहाँ पे हमने रिलायंस के फाइव मिनट वाला चार्ट ओपन किया। और जनरली लोग जो TRAP होते हैं वो INTRADAY TRADING में ज़्यादा TRAP होते हैं, इसलिए यहाँ पे हमने फाइव मिनट का चार्ट लिया ताकि INTRADAY में जहाँ पे TRAP होने के चांसेस रहते हैं वहाँ पे आप ट्रेड ना करो और TRAP से बच सको। सबसे पहले यहाँ पे देखिए प्राइस आपका ज़बरदस्त गैप अप ओपन हुआ है और रिलायंस लगभग आपका चार परसेंट का गैप अप ओपन दिया है। ये काफ़ी दिग्गज कंपनी है और ये जनरली इतना ज़बरदस्त मूव नहीं दिखाता है। यहाँ पे हमें क्या देखने को मिला है, यहाँ पे हमें अनवांटेड मूव देखने को मिला है, अनएक्सपेक्टेड मूव देखने को मिला है। तो जब भी आपको कहीं भी अनवांटेड या फिर अनएक्सपेक्टेड मूव देखने को मिले, यहाँ पे समझ जाइए यहाँ पे TRAP होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं, यहाँ पे आप TRAP में फंस सकते हैं। तो ऐसे सिचुएशन में आपको करना क्या है, कैसे आप TRAP से बच सकते हैं, वो समझने की जरूरत है। अब देखिए मार्केट आपका पहला पाँच मिनट में ऊपर ओपन हुआ, सीधे नीचे आ गया, यानी पहला पाँच मिनट में आपको ट्रेडिंग का ज़्यादा कोई मौका नहीं मिला होगा। अब जो भी लोग ट्रेड लेंगे इसी लेवल पर ट्रेड लेंगे क्योंकि मार्केट यहाँ पे थोड़ा सा रिलैक्स करता हुआ दिखा है। अब सपोज that अगर आप यहाँ पे बाई करते हैं तो क्या होगा, प्राइस आपका नीचे आया और अच्छा खासा नीचे आके यहाँ पे डेफिनेटली आपका एसएल हिट कर देगा। उसके बाद अगर बाई चांस आप इसी लेवल पे क्या करते हैं, सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करते हैं, प्राइस आपका नीचे आया लेकिन इतना ज़्यादा नीचे नहीं आया कि आप यहाँ पे प्रॉफिट बना सको, प्रॉफिट सिक्योर कर सको, सिर्फ आपका ये एसएल हिट करने के लिए काफ़ी है। उसके बाद आपका प्राइस ऊपर गया और जो भी लोग छोटा एसएल रखे होंगे यहाँ पे उनका एसएल हिट हो गया होगा। अगर बाई चांस एसएल हिट नहीं भी होगा, थोड़ा ऊपर रखे होंगे, देखिए क्लोजिंग आपका इसी के करीब दिया है, यानी जहां पे आपने सेल साइड की तरफ पोजीशंस लिया वहीं पे क्लोजिंग दिया है, मतलब लिटरली यहाँ पे आपको कोई प्रॉफिट नहीं हुआ है, आप ओवरऑल लॉस में ही रहेंगे। लॉस कौन सा होगा, जो भी चार्जेस लगता है वो सारा आप नुकसान में रहेंगे अगर आप फ्यूचर्स में ट्रेड करते हैं तो। अगर बाई चांस अगर आप ऑप्शंस ट्रेडर हैं तो चाहे आप यहाँ पे क्या करें, कॉल ऑप्शंस बाय करें या फिर पुट ऑप्शंस बाय करें। तो अगर आप ऑप्शंस बाय करते हैं तो क्या होगा, उस पार्टिकुलर स्ट्राइक प्राइस का जो प्रीमियम है वो क्या होगा, वो काफी फास्ट डिके करेगा, प्रीमियम काफी फास्ट डिके करेगा, क्योंकि मार्केट में वॉलेटिलिटी है तो विक्स काफी हाई रहेगा, प्रीमियम काफी ऊपर रहेगा। और मार्केट जैसे ही स्टेबल हुआ विक्स आपका तेजी से डिक्लाइन करेगा, और विक्स डिक्लाइन करेगा तो वो जो प्रीमियम है उसको भी डीके करवाएगा, यानी प्रीमियम भी काफी तेजी से डीके होगा। तो अगर आप यहाँ पे ऑप्शंस में ट्रेड करते हैं, चाहे इस सिचुएशन में आप यहाँ पे कॉल ऑप्शंस बाई कर लो या फिर पुट ऑप्शंस बाई कर लो, दोनों में से कुछ भी बाई करो, यहाँ पे आप लगभग दो परसेंट लॉस में ही रहेंगे। इस लॉस से आपको कोई नहीं बचा सकता। तो यहाँ पे आप क्या कर रहे हैं, यहाँ पे आपको मूव समझ में नहीं आ रहा, मार्केट गैप अप ओपन हुआ, वहां से नीचे आया। अब इस सिचुएशन में बाई करना सेल करना किसी को कुछ समझ में नहीं आ रहा, यानी अनवांटेड मूव के बाद आपको मार्केट का सिचुएशन समझ में नहीं आ रहा। और जब भी मार्केट आपको समझ में ना आए वहां पे क्या करना, आपको ट्रेडिंग अवॉइड करना है। और ये समझ भी डेवलप करना बहुत जरूरी है कि कहाँ पे हमें ट्रेड लेना है, कहाँ पे रिस्क लेना है और कहाँ पे रिस्क नहीं लेना है। क्योंकि यहाँ पे रिस्क लेने का मतलब है कि अगर मार्केट रेंज बाउंड हुआ तो हमें दोनों तरफ नुकसान होगा और वही चीज़ देखने को मिल रहा है। तो जहाँ पे आपको मूव समझ में आ रहा है वहीं पे रिस्क लीजिए, जहाँ पे मूव समझ में नहीं आ रहा और जहाँ पे अनवांटेड मूव आ रहा है वहाँ पे ज़्यादा बहादुर बनने की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा रिस्क लेने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ ट्रेडिंग अवॉइड करना है। और ये चीज़ भी आना चाहिए कि कब हमें खेलना और कब हमें छोड़ना है। तो यहाँ पे हम और एग्जाम्पल देखते हैं, सेम स्टॉक्स में हम आगे भी एग्जाम्पल देखते हैं। तो इस तरह के एग्जाम्पल हमें कई सारे मिल जाएंगे। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी क्या हुआ है, प्राइस आपका उसी तरीके से गैप डाउन हुआ है। वहां पे क्या हुआ था, गैप अप ओपन हुआ था, यहाँ पे गैप डाउन ओपन हुआ है। अब देखिए गैप डाउन ओपन होने के बाद इस लेवल पे प्राइस थोड़ा सा रुकता हुआ दिखा, क्योंकि इस कैंडल पे आपको ट्रेड करने का मौका ही नहीं मिलेगा। जो फॉर्चुनेट लोग रहेंगे वही यहाँ पे ट्रेड ले सकते हैं। अब यहाँ पे अगर हम बाई चांस बाई साइड की तरफ जाते हैं तो प्राइस नीचे आया और चांसेस है कि मेरा यहाँ पे एसएल हिट हो जाएगा। अगर बाई चांस यहाँ पे आप सेल साइड की तरफ जाते हैं तो प्राइस थोड़ा बहुत नीचे आया, लेकिन इतना प्रॉफिट कोई सिक्योर करना नहीं चाहेंगे लोग और वेट करेंगे प्रॉफिट के लिए। और जैसे ही आप वेट करोगे देखो प्राइस यहाँ से ऊपर आने लग गया और इसी रेंज के करीब यहाँ पे आपका क्लोजिंग भी दे दिया। तो यहाँ पे भी अगर आप फ्यूचर्स में ट्रेड करते हो तो आपको नुकसान ही उठाना पड़ेगा। और अगर आप ऑप्शंस बायर हो तो यहाँ पे आपको लगभग एक या दो परसेंट के नुकसान से कोई नहीं बचा सकता, क्योंकि मार्केट जैसे ही आपका रेंज पकड़ेगा, जो मैंने ऑलरेडी बताया था, क्या होगा, प्रीमियम का डीके होगा और प्रीमियम डीके होने से आपको कोई रोक नहीं सकता है। तो इसलिए यहाँ पे आपको क्या करना, जब भी ऐसा सिचुएशन आए जहाँ पे आप कंफ्यूज हो कि हमें ट्रेड लेना क्या है, और जहाँ पे आप ये कैलकुलेट कर लो कि दोनों तरफ ट्रेड लेने से नुकसान होने के चांसेस हैं, वैसे सिचुएशन में आपको डायरेक्टली ट्रेडिंग अवॉइड करना है। और ये सारा इंफॉर्मेशन आपको कहीं और नहीं मिलेगा, क्योंकि ये सारा इंफॉर्मेशन आपको रियल एक्सपीरियंस से आता है और वही एक्सपीरियंस मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ, ताकि इस तरह के सिचुएशन में जो लोगों को नुकसान होता है उस नुकसान से आप बच सके। और यहाँ पे कई बार लोगों को छोटा-छोटा नुकसान होता है जिसको लोग इग्नोर कर देते हैं, लेकिन अगर आप मंथ में इसी तरह का 15-20 नुकसान कर बैठो तो ये आपका नुकसान थोड़ा सा बिग लगने लगता है और आपको पता ही नहीं चलेगा कि भाई मेरा जो Demat account में पैसा था वो गया कहाँ। तो इसलिए इस तरह के लॉसेस को भी अवॉइड करना, तभी आप मार्केट में लंबे समय तक बने रह सकते हैं और अपने एक्यूरेसी लेवल को इंक्रीज कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने दिग्गज स्टॉक का एग्जाम्पल देख लिया, अब हम निफ्टी के एग्जाम्पल पे आते हैं। तो देख सकते हैं निफ्टी आपका यहाँ पे भी जबरदस्त गैप अप ओपन लिया है और यहाँ पे भी हमने निफ्टी के 5 मिनट के टाइम फ्रेम को ही यूज किया है। तो ऐसे सिचुएशन में जहां पे देख सकते हैं निफ्टी आपका कितना गैप अप दिया, लगभग 17,520 के लेवल से 17,720 करीब, यानी लगभग आपका 200 पॉइंट का मार्केट गैप अप लिया। जनरली आपका 50-100 पॉइंट का गैप अप ले रहा है तो वो चलता है, उसके बाद आप ट्रेड ले सकते हैं। लेकिन इतना जबरदस्त गैप अप के बाद यहाँ पे TRAP होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं, क्योंकि यहाँ पे अगर आप किसी भी तरफ ट्रेड लोगे रिस्क हाई रहेगा। यहाँ पे आपका अगर ऑप्शंस में ट्रेड करते हो तो नुकसान होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं, TRAP में फंसने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। कई बार यहाँ पे आपको प्रॉफिट मिलता हुआ दिख जाएगा, जैसे यहीं पे अगर आप देख लीजिए, जो भी लोग यहाँ पे बाई साइड की तरफ जाएंगे उनको तो लॉस होने से कोई नहीं बचा सकता, चाहे ऑप्शंस में ट्रेड करे फ्यूचर्स में ट्रेड करे। लेकिन अगर बाई चांस जो भी लोग यहाँ पे सेल साइड की तरफ ट्रेड ले रहे हैं वो अगर आप यहाँ पे लंबा वेट करते हैं, 3-4 घंटे का पेशेंसली वेट करते हैं, तो जाके उनको थोड़ा बहुत प्रॉफिट मिल सकता है यहाँ पे। लेकिन जो लोग यहाँ पे ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं कर पाए, क्योंकि यहाँ पे मार्केट आपका कितना आधे घंटे का टाइम दिया, वापस से आपका इसी लेवल के करीब आता हुआ दिख गया, तो यहाँ पे भी TRAP में फंसने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। और इस सिचुएशन में जो भी लोग यहाँ पे ट्रेड करेंगे, बाई सेल जो भी करेंगे, उनका भी एसएल हिट होने से कोई नहीं बचा सकता। तो लिटरली कभी-कभी यहाँ पे आपको प्रॉफिट मिल सकता है, लेकिन यहाँ पे कहने का मतलब है कि TRAP में फंसने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। इसलिए इस सिचुएशन में आपको क्या करना है, ट्रेडिंग अवॉइड करना है। यहाँ पे जो आपका प्रॉफिट प्रोबेबिलिटी रहता है वो बहुत ज़्यादा डिक्रीज कर जाता है। तो बताने का मतलब ये है कि ऐसा सिचुएशन जहाँ पे आपको अनवांटेड जो नेचुरल मूव रहता उससे ज़्यादा या उससे बहुत कम मूव देखने को मिले, तो ऐसे सिचुएशन में आपको सीधे ट्रेडिंग अवॉइड करना है। एक दिन अगर आप ट्रेड नहीं भी करोगे ज़्यादा कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन इस दिन अगर आप TRAP हो जाते हो तो फिर आप मार्केट से बाहर निकल सकते हो या फिर आप पे बहुत ज़्यादा इंपैक्ट पड़ सकता है। इसलिए हमें यह भी पता होना चाहिए कि कब हमें ट्रेडिंग अवॉइड करना और कब हमें ट्रेड लेना और कब हमें रिस्क लेना है, ये सब भी बहुत ज़्यादा जरूरी है। और यही सिर्फ इन्फॉर्मेशन है जो कि जनरली आपको कोई नहीं बताता है। यहाँ पे हम और भी एग्जाम्पल ले रहे हैं, यहाँ पे हम एल एन टी पे आ रहे हैं, ये भी काफ़ी दिग्गज स्टॉक्स है, इसके भी 5 मिनट टाइम फ्रेम को देख रहे हैं। अब आपको लग रहा होगा कि सिर्फ ऐसा हमें gap up gap down market में ही करना है, तो नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप नॉर्मल मार्केट में भी इस तरह का सिचुएशन आ सकता है। जैसे यहाँ पे देखिए कोई गैप अप गैप डाउन नहीं है, 15 मिनट में ही प्राइस आपका जबरदस्त अपसाइड मूव दिखा दिया।
अब जो भी लोग बाई चांस इस अपसाइड मूव में एंट्री लिए होंगे तो वो तो यहाँ पे प्रॉफिट बना लेंगे, लेकिन यहाँ पे बहुत कम लोग एंट्री ले पाते हैं। अगर मैं प्रैक्टिकल बात करूँ तो एंट्री लोग कहाँ पे लेते हैं, मार्केट स्टेबल होने का वेट करते हैं। अब यहाँ पे देखिए मार्केट क्या हुआ आपका, स्टेबल हुआ है। अब अगर बाई चांस यहाँ पे आप बाई करो, प्राइस नीचे आया, एसएल हिट। अब अगर बाई चांस इसी लेवल पे आप यहाँ पे सेल करो, प्राइस थोड़ा सा नीचे आया, यहाँ पे आप प्रॉफिट बुक करोगे नहीं, प्राइस आपका ऊपर गया, यहाँ पे आपका एसएल हिट। इसलिए बोल रहा हूँ कि कई बार ऐसा सिचुएशन आता है कि यहाँ पे लोगों का सिर्फ स्टॉप लॉस हिट करने के लिए प्राइस का मोमेंटम आता है। यहाँ पे बाई किया फिर भी स्टॉप लॉस हिट, सेल किया फिर भी स्टॉप लॉस हिट। अब आप क्या करोगे, कुछ भी करोगे प्रॉफिट बनाने नहीं देगा मार्केट आपको। तो ऐसे सिचुएशन हमें मार्केट से नहीं लड़ना, हमें हथियार डाल देना और हमें क्या करना है, ट्रेडिंग अवॉइड करना है। और हो सके तो इस दिन मार्केट के मूव को समझने की कोशिश कीजिए, अपना नॉलेज गेन कीजिए, अपना एक्सपीरियंस गेन कीजिए, मार्केट से दूरी बनाए रखते हुए। पैसा लगा के एक्सपीरियंस या फिर नॉलेज गेन नहीं करना है। तो ऐसे सिचुएशन में आपको ट्रेडिंग अवॉइड करना। उसके बाद मार्केट थोड़ा बहुत नीचे जरूर आया लेकिन वापस से पूरा रेंज पकड़ लिया। तो यहाँ पे अगर आप ऑप्शंस में भी ट्रेड करते हो तो यहाँ पे जो प्रीमियम का डीके काफ़ी फास्ट होगा, चाहे आप कुछ भी ऑप्शंस बाई कर लो आपको प्रॉफिट मिलने वाला नहीं है। तो यही सब सिचुएशन है जहां पे आपको TRAP से बचना है। और यहाँ पे कैसे TRAP से बच सकते हो, और कोई तरीका नहीं है, सिर्फ और सिर्फ ट्रेडिंग अवॉइड करके TRAP से बच सकते हो। तो उम्मीद करते हैं ये जो यूनिक कॉन्सेप्ट है ये आपको समझ में आया होगा। कॉन्सेप्ट उतना इंपॉर्टेंट शायद ना लगा हो, लेकिन अगर आप लाइव मार्केट में देखोगे तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये आपको कई बार बड़े नुकसान से भी बचा सकता है। सो दैट्स ऑल. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।